नीच है तो सच्ची मानिए आपके अंदर वो वृत्ति है, तभी आप बाहर उस वृत्ति का दर्शन कर रहे हैं। नहीं तो देखो महापुरुषों ने देखा अपने आराध्य देव को, जित देखो तित श्याममय, और कह रहे श्री राम में सब जग जानी, वो कह रहे सलवम खलमिदम ब्रह्म। तो इसका मतलब हमारी वृत्ति दूषित है। तो तेरे भावे जो करे भलो बुरो संसार, नारायण तू बैठ के अपनो भवन बुहार। हमें अपना हृदय पावन करना है, जिससे हमारे प्रिया प्रीतम हमारे हृदय में आकर विराजमान हो जाएं। ये गौर श्याम जोरी हर समय मंद मंद मुस्कुराती हुई लीला परायण हमारे हृदय निकुंज में सदैव लीला करें। हमें यही आराधना का फल प्राप्त करना है। पर हम सावधान नहीं रहते, वाणी को हम एकदम खुले हुए हैं और ये नहीं सोचते कि बड़ा सा बड़ा अपराध इसी से बन जाता है। बहुत विचार पूर्वक वाणी बोलिए और उसमें देखिए कि प्रिया प्रीतम है कि नहीं आपकी वाणी में। गुरुदेव, भगवत प्रेमी महापुरुष, इनकी चर्चा है कि नहीं? नहीं है, मौन हो जाइए। आप भगवत प्राप्ति के मार्ग में चले हैं, अब आप अगर चूक करेंगे तो फिर ये वाणी का अपराध ही आपको धाम की जो महिमा है उसमें डूबने नहीं देगा। आपसे हृदय की बात कहते हैं, यहां साधन कम और लाभ बहुत ज्यादा मिलता है। धाम है ना, अगर कुछ भी साधन न हो, केवल आपसे असाधन न बनने पावे, तो स्वयं आध्यात्मिक उन्नति आपकी यहां वास करने मात्र से होने लगेगी। आप में दिव्यता आने लगेगी, क्योंकि आप धामवासी हैं। आपके मन की मलिनता, चंचलता, विषय प्रियता, ये सब धाम की कृपा नष्ट करने लगेगी। पर धाम में रहते बीसों वर्ष हो जाते हैं और हमारी आध्यात्मिक उन्नति नहीं होती, भगवत प्रेम प्रकाशित नहीं होता। उसका कारण है असाधन। जहां वाणी से असाधन हुआ कि वो क्रिया में परिणित हो जाएगा। वही दोष जो आप दूसरे पर देख रहे हैं, दूसरों का दोष आप निंदा रूप में वर्णन कर रहे हैं, वही आपके हृदय में जागृत है। पक्का ही हमने देखा है, अपने हृदय में देखा है, संतों की वाणी का अनुभव किया है। अगर हमसे गलती हो गई तो हमें गलती माननी पड़ी है, प्रणाम करना पड़ा है, बार बार पश्चाताप करना पड़ा कि हमसे त्रुटि हो गई, हमारी दृष्टि ठीक नहीं थी, हमने दोष दर्शन किया, हमें क्षमा करो। आचार्य से, गुरुदेव से, जिसके प्रति दोष दर्शन हुआ उससे।
इसलिए सबसे प्रार्थना है, वाणी बहुत संभाल कर बोलिए, आवश्यक है तो बोलिए, नहीं तो भोरी सखी का ये दोहा याद कर लीजिए। ना काहू सो बोलिबो ना कोई व्यवहार, अपनी कुंवर किशोरी को जियत निहार निहार। आह, इससे बढ़कर कोई बात नहीं है। ना काहू सो बोलिबो, उदासीन रहो, ना कोई व्यवहार। हमारा परमार्थ और व्यवहार लाडली जो है, हमारा व्यवहार भी उन्हीं से चलता है। हमारे शरीर की आवश्यक सामग्री, हमारे शरीर की व्यवस्था हमारे आराध्य देव के द्वारा होती है, और हमारे परमार्थ की उन्नति, परमार्थ की दृढ़ता आराध्य देव के द्वारा होती है। हमारे व्यवहार और परमार्थ सब कुछ हमारे आराध्य देव युगल सरकार है। बस फिर हमको किसी से व्यवहार जनित वार्ता क्या करनी, परमार्थ जनित वार्ता तो हमें केवल केवल रसिकों के संग से प्राप्त होगी, जहां हमें लाडली जो मिलेंगी। परमार्थ का विविध स्वरूप है, विविध साधनाएं हैं, उनका विविध फल है, वो सब हमें नहीं चाहिए। हमें प्रिया प्रीतम चाहिए, वो मिलेंगे रसिकों की कृपा से। तो अगर हमें परमार्थ संबंधी वार्ता करनी है तो इष्ट मिले और मन मिले, मिले भजन रस रीति, तहां निशंक होए मिलिए तासो कीजे प्रीति। बहुत मिले सो संग नहीं। बहुत प्रकार के भक्त जन हैं, बहुत प्रकार की भावना वाले जन हैं। हम बहुतों का संग करेंगे तो हमारे विचार में, हमारे भाव में संक्रामक भाव आ जाएगा। इष्ट प्रियता, इष्ट की आराधन की रस रीति, वो हमें रसिकों से प्राप्त होगी। तो बस प्रेमी रसिकों से संभाषण करना भजन है, अन्य मौन रहना। अगर हमारा ये बात करने का स्वभाव नहीं बदला ना, जो मिला उसी से खड़े बात कर रहे हैं, या जो पास आया निंदा स्तुति, बहुत जल्दी अंतःकरण मलिन होता है। यहां श्रीधाम वृंदावन अपना नशा चढ़ाता है, ऐसा अनुराग बढ़ता है, अनुराग धाम है, पर हमारे हृदय में क्यों नहीं बढ़ रहा है? मानते हैं आप शरीर से ऐसे अपराध नहीं करते होंगे, पर वाणी से करते हैं। वाणी को मौन रखिए, ज्यादा बात करने का स्वभाव छोड़िए, आवश्यक बात कीजिए, नहीं तो नाम जप कीजिए।
नाम में लोभ जागृत हो जाए, एक एक नाम आपको बहुत कीमती लगने लगे। ये प्रियालाल से प्रार्थना कीजिए कि आपको प्रियालाल के नाम में प्रीति हो जाए। नाम में प्रीति ना होने के कारण हम ग्राम्य वार्ता, लोक वार्ता, विषय वार्ता ये सब करते रहते हैं। क्या हम उपासक हैं? यदि हम ग्राम्य वार्ता करते हैं, लोक वार्ता करते हैं, संसारिक राग द्वेष की वार्ता करते हैं, नहीं नहीं, हमारे पास समय नहीं है। रूप छके घूमत रहें तन को तनिक न भान, ये हमारा मार्ग है। हमारे हृदय में जलन होनी चाहिए। विरह कमंडल कर लिए बैरागी दो नयन, मांगत दरस मधु करी छके रहत दिन रैन। नेत्र हमारे बैरागी हो गए, अब प्रियालाल की रूप झांकी के सिवा कुछ देखना ही नहीं चाहते। हमारे प्राणों का पोषण जैसे माधुकरी वृत्ति से होता है, तो अब हमारे प्राणों का पोषण प्रियालाल के नाम गुण रूप से होता है। इसे कहते हैं मदगत प्राणा। भगवान कह रहे मत चित्ता मदगत प्राणा बोधयंता परस्परम। मेरे चित्त वाला, मेरे प्राण वाला, अब हमारे प्राणों का पोषण प्रियालाल के यश से होता है। अगर प्रियालाल का यश सुनने को ना मिले, प्रियालाल की बातें सुनने को ना मिले, तो हृदय में पीड़ा होनी चाहिए। बावरो सो रस में फिरे खोजत नेह की बात, कोई प्रेम बात, कोई प्रियालाल की बात, कोई प्रियालाल के महाभागवतों की बात सुना दे। एक एक इंद्री हमारी आराध्य देव में लगे, ये आप सावधानी से निरीक्षण करते रहिए।